जय श्री कृष्ण। आज जानकारी लेकर आए हैं नेवले के दर्शन पर एक प्रयोग के लिए। ये जो जानकारी है ये एक ऐसे प्रयोग के लिए है जो बहुत सारे लोग नहीं जानते और नेवले के दर्शन होने पर भी उसका पूरी तरीके से लाभ नहीं उठा पाते। देखिए, नेवला जो होता है ये एक ऐसा जंतु है जो जंगली माना जाता है, किंतु गांव और शहरों में भी आबादी के बीच में पाया जाता है। ये प्राय खंडहरों में रहता है और भोजन की खोज में घरों में भी आ जाता है। नेवला अगर मार्ग में मिल जाए, रास्ता काट जाए, रास्ते के बीच या दाएं बाएं खड़ा हो जाए, या फिर आपकी ओर देख ले, आपकी ओर देखकर मुंह खोले, जीभ निकाले या किसी प्रकार का कोई लक्षण देकर वहां से चला जाए, ये बहुत ही शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि नेवला साक्षात नारायण का संदेशवाहक होता है और वह जिसे दिख जाए या वो जिसे देख ले, मानो भगवान विष्णु की कृपा हो रही है। अगर अज्ञानतावश लोग ऐसे दृश्य का लाभ नहीं उठा पाते, लेकिन अगर आज हम आपको जो ये बता रहे हैं विधि कि आपको क्या करना है, अगर नेवला दिख जाए तो निश्चित ही भगवान विष्णु की कृपा आपको प्राप्त होती है। अगर आप कहीं जा रहे हैं और अगर आपको नेवले के दर्शन हो जाए तो उसी समय आपको ओम नमो नारायण यह मंत्र बोलना चाहिए। ओम नमो नारायण मंत्र पाँच मिनट तक बोलकर उसी दिन शाम को अपने घर में आके दिया जलाएं भगवान विष्णु के नाम का और उनसे प्रार्थना करें कि ये शुभ संकेत जिस भी आगामी कार्य को सफलता दर्शाने के लिए आपने मुझे ये दर्शन कराए हैं, उस कार्य में मेरी सफलता जल्द से जल्द प्राप्त हो और मेरा कार्य बन जाए। बस जिस दिन आपको नेवले के दर्शन हो जाएं, ओम नमो नारायण पाँच मिनट जप करके अपने घर में शाम को आकर भगवान विष्णु के नाम का दिया जला देना चाहिए। ऐसा कर देने से आने वाले समय में आपको धन का बहुत अधिक लाभ होता है या जो भी शुभ कार्य आपका सफल होने वाला हो वो बहुत ही जल्दी हो जाता है और बहुत ही अधिक लाभ देता है। तो अब अगली बार जब नेवले के दर्शन हो तो इसको ऐसे ही व्यर्थ ना जाने दें। इस प्रयोग को करने से कि आप अगर ओम नमो नारायण का मंत्र जप कर लें और उस दिन अगर आप घर में दिया जला दें तो आपको बहुत ही अधिक dhanlabh की आशा होती है और जिस भी आगामी कार्य के लिए आपका प्रयास चल रहा होता है वो कार्य अवश्य ही सफल होता है। ऐसे ही बहुत सारे अन्य तांत्रिक उपयोग, प्रयोग, उपाय, टोटके के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सात्विक और वैदिक प्रयोग करके लाभ उठाएं। जय श्री कृष्णा।